हलो फ्रंट्स, आज हम बनाने जा रहे हैं टैडी बियर जूला इसे बनाने के लिए दागा, रींग, मोती, लठकन, सीजर, लाइटर, इंची टेप रींग, आठ इंच की ए, चार इंच की ए, धागा, तीन लच्छी चाहिए इसे रींग है, आए धागे हैं, एक धागा हमारा आठ मेंटर का है, बारा धागे हैं, ठीक इसको हमने यहाँ फसाया, यह ऐसी, डावल फोल्ड है, यह रखके यह देखे, इसमें हमने दो धागे फसा दिये, ठीक, इसी तरह हम सभी धागे इस रिंग में फसा लेंगे ये दीखे पर पाँच इधर पाँच इधर अवीधर वाला धागा लेंगे इसके लिए यह यहां से फिर पिर इस धागे से एक बार और अपिर इसे छोण के फिर अगला लेंगे कि यह देखिए फिर एक बार दो बार हो गई फिर छोन दिए फिर अंगला धागा इसी तरह में धागे सभी करेंगे कि अब हम देखिए इधर वाला धागा जो यह पाइपिंग की यह थे उस वाले धागे में इनसे करेंगे करना हमें से मुशीता रहें एक धागे से दो बार यह ऐसे फिर इस कोई इसी से फिर डाल दिए फिर उसे छोन के अंगला लेंगे फिर करेंगे इसी तरह हम लाश तक कर लेते हैं पहले यह थे जैसे हो गया अब हम इधर करेंगे इनसे करेंगे ठीक यह वाला जो पहले करके लाए थे उसमें हम नहीं करेंगे बस खाली यह वाले करेंगे इसे भी छोन दिए अब हम इस साइट के धागे लेंगे इसे करेंगे इसी तरह हम हर बार बनाएंगे लाश तक बना लेंगे हमारे एक एक धागे रहेंगे देखें जैसे इतना हो गए यहां तक ठी अब इधर के एक धागा लेके इन सब ही धागों से पाइपिंग कर देंगे सेम इधर के लेके करना हमें उसी तरह हैं एक धागे से दो वार प्रण्जे अब हम इधर से फिर बनाएंगे इसे छोड़ देंगे इधर लेंगे इसाथ में यह ऐसी ठीक एक बार और फिर इसको इसी हाथ में लेगे दो हो गए हमारे धागे फिर अंगला लेंगे उससे करेंगे अब देखें पर इसे भी आथ में ले लेंगे फिर करेंगे इसी तरह हम यहां तक बना लेती हैं आप अब इधागे इधर पकड़ेंगे इवाला फिर इधर चेंगे इधर शेंगे इधर शेंगे इधर शेंगे आप इसे मैंसे हम छै राउंड करेंगे जैसे एक हो गया हमारा फिर दूसरा इसी तरह हम छै वाल निकाल लेती हैं अब इसे छोन देंगे अब इसी हां से धागा निकालेंगे फिर इससे दो वार करेंगे जैसे एक राउंड हो गया फिर एक और फिर रंगला लेंगे फिर निकालेंगे इसी तरह हम लार्ष तक हमारा एक धागा रहेगा तब तक सेम निकाल लेती हैं यह देखें जैसे हो गया ठीक अब इसमें एक हम मोलती डालेंगे यह अचे इस धाल्यों में हम इससे पाइपिंग कर देंगे जैसे है इसमें हम एक मोलती डालेंगे इस धागे में इससे पाइपिंग करेंगे यह देखें ठीक अब यह धागा लेंगे इससे पाहले पाइपिंग कर देंगे एक हो गई दो ठीक इसमें मोलती डालेंगे इस धागे में इससे भी कर देंगे आप दो ठागे सो गई फिर आप यहां से फिर एक धागा लेंगे पहले इन दोनों से करेंगे फिर इसमें मोलती डालेंगे करेंगे इसमें मोलती डालेंगे इसमें मोलती डालेंगे फिर कर देंगे इसी तरह हम यहां तक सभी धागे कर लेते हैं कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि देखेंगे फ्रण यह से इधर बना सेम हमें इधर भी बना लेना ठीए अब हम पहला धागा लेंगे इधर का इसमें दो मोलती डालेंगे सेम इधर में डाल लेंगे एक और लेंगे इसमें इधर दोनों साइड एक एक डाल देंगे अब इधर वाला धागा लेंगे इन सभी से हम पाइपिंग करेंगे आज जी कर दो अब इस साइड से एक धागा लेंगे इधर करेंगे यह हमारा यह उपर जो हमने फूल बनाया यही बनेंगा इसके बाद फिर यही लिया है इसी तरह हम जैसे एक पूरी कंप्लीट हुई हम तीन और बना लेंगे अब हम यहां रिंग अटाइज करेंगे एसको यह आचे लेके आचे जैसे एक बाल लिए ठीक फिर इसी को इधर से एक धागे से दो बार फिरोसे छून के फिरांग ला लेंगे हम इतने ही ठीले रखेंगे ठीक इसी तरह इधर भी कर लेते हैं पूरे धागे यह देखें जैसे इधर लग गया अब इसी धागे को इनको यहां भी सेम जैसे पहले फसा है ऐसे करके इधर भी फसा देते हैं अब हम यहां बनाएंगे यहां देखें हमने यह फसाए दो धागे में इसी तरह सेम इधर भी इधर भी दो धागे फसा लेंगे जो हमारे यह देखें इसको फोल्ड कर लिए आप इसको ऐसे जैसे पहले फसा है तो सेम उसी तरह यह दो धागे फसा लेंगे अब इसमें पहले एक मोती डालेंगे यह वाला धागा देखें इसको ऐसे नीचे से रख देंगे यह ऐसे इसको सेम ऐसे बनाके उपाद से इसके अंदर डाल देंगे यह देखें यहां पकड़े रहेंगे यह वाला इसके अंदर डाल देंगे यहां से निकाल लेंगे दोनों को खीचेंगे ति हमारा टाइट हो गए ऐसी डियाइन बनेंगे फिर मोती डालेंगे यह देखें फिर इससे यह नीचे से ऐसे बनाएंगे थे इसमें हम इसको उपर से ही और यहां डाल देंगे इसको इसको उपर से लाटे ऐसे यह देखें जैसे हमने दो बनाएं इसी तरह 20 मोती डाल लेंगे 20 इसमें 20 इसमें भी यह देखें यह हमारे बन गए ठीक अब इनको भी हम इसमें अटाइच करेंगे यह आचे नीचे रख दिये यह आचे यह दो इसम्ड़ी एंगे यह से इदर भी पसा देंगे यह देखे फस गया है अब इनमें हम सभी में यह चार धागे लेंगे इसको अठ लगाएंगे फिर से छोण के फिर लेंगे यह यहां चीए कि से इधर कि यहां तर बना लेते हैं कि यह देखिए एक से एक राउंड हो गया दो इसके दो इसके दो इधर छोण देंगे फिर बनाएंगे दो इधर भी छूटेंगे हमारे अब हर राउंड में हम दो छोड़ते हुए बनाएंगे फिर बीच में हमारी एक आएगे गांट तब तक बना लेते हैं कि यह देखिए फ्रण जैसे बन गया एक हमारी आ गई अब हम बीच वाले चार धागे चार इंच में कट किए पर जो एक किनारे हैं इनको सबको तीन इंच में इधर भी देखिए जैसे यहां है जो यह दागे हम कट की हैं ऐसे सेंटर बना लेंगे यह देखिए ठीक है यह इतना हमारा इसको हम थोड़ा से इतना बढ़ा लेंगे यहां पर फसाएंगे यह ऐसी तरह हम इस गयद तक यह सभी धागे फसा लेंगे अब यह देखिए जैसे हो गए अब इनको हम दो धागे लेंगे दो उपर दो नीचे इसके बाद इस रिंग में हम फसा देंगे इसी तरह हम सभी धागे कर लेंगे यह देखिए जैसे धागे फस गए अब चार धागे लेके इसमें हम इसको अनक लगाएंगे यह से छोणके फिर अंगले में इसमें हमारी तीन गाठे आएंगे क्योंकि हमने बारा धागे फसाएं अब वीच में फिर से इधा दो छोणके फिर गाठ लगाएंगे तो हमारी दो होंगे फिर एक आएगी सेम दूसरे साइड भी बना लेंगे हम जैसे हो गए इनको हम सभी को तीन इंच में कट कर लेंगे दागे सेम इधर भी देखे जैसे दो धागे कट किये हैं ए ए ऐसे करके दो धागों में इसको ऐसे चिपका देंगे इसी तरह हम सभी में लगा लेते हैं लटकर जैसे यह है कि इसे भी हमें कम्प्लेट करना एक धागा लेंगे लेड़ मेटर के इसको ऐसे डावल फोल करके डाल दे ठी यह ऐसे अब एक मोती डालेंगे फिर इसको उपार से फिर इसको नीचे से फिर मोती है हमें इसको इसी तरह इधर और इधर दोनों सब कम्प्लेट करेंगी पहले इसे बन गए अब इधाग यहीं कट करेंगे हम ऐसे और यहीं स्टिक कर देंगे इधर प्रंस हमारा टाइड़ी जूला कम्प्लेट झाल